जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आमिर है और आज मैं आपको गाइड करूंगा कि onboarding form जो आपको Paymob की टीम प्रोवाइड करती है, सेंड करती है, उसको फिलअप कैसे करना है। कोशिश करूँगा कि आपको बेहतर तरीके से गाइड कर सकूँ। अगर फिर भी मैं कहीं लैग कर जाऊँ तो मुझसे आप कमेंट section में पूछ सकते हैं। कोशिश करूँगा कि आपको बेहतर तरीके से गाइड कर सकूँ, ठीक है। ये इस तरह का onboarding form होता है जो आपको वर्ड फाइल मिलती है Paymob की टीम से। फिलअप कैसे करना है, देखिए सबसे पहले तो जो आपने सिलेक्शन करनी है, अगर आप पार्टनरशिप पर हैं तो पार्टनरशिप सेलेक्ट करेंगे। अगर आप सोल हैं तो सोल के लिए आपने ये वाला यहाँ पे टिक करना है, पार्टनरशिप के लिए यहाँ पे करना है। अगर लिमिटेड कंपनी है तो इधर करेंगे, एनजीओ वगैरह है तो यहाँ सेलेक्ट करेंगे। इसके अलावा आपको क्या क्या चाहिए, ई कॉमर्स gateway चाहिए, ठीक है, तो आप यहाँ पे सिलेक्शन करेंगे। अगर पॉस, क्योंकि पॉस मशीन अभी अवेल लाइव है नहीं, तो जैसे आएगी तो आप उसके लिए भी यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल आप जस्ट ई कॉमर्स gateway पे सिलेक्ट करेंगे। सेकंड पोर्शन में आ जाएं तो यहाँ पे आपने जो भी मर्चेंट है जो अप्लाई करना चाह रहे हैं बिज़नेस के लिए, gateway लेने के लिए, जिनकी वेबसाइट है, वो यहाँ पे अपना नाम मेंशन करेंगे जो as per C N I C, as per C N I C यहाँ पे अपना नाम लिखेंगे, सी एन आई सी नंबर यहाँ पे आ जाएगा और सी एन आई सी की इशू डेट वो लिखेंगे, date of birth as per C N I C वो डालेंगे यहाँ पे, फादर या फिर स्पाउस नेम मेंशन करेंगे as per C N I C, mother name as per NADRA वो आप मेंशन करेंगे, place of birth as per NADRA mention करेंगे, ईमेल एड्रेस वही आप यहाँ पे मेंशन करेंगे जो आपके पास एक्टिव है वो एक्टिवेट हो। उसकी वजह यह है कि जब आप Paymob का डैशबोर्ड अकाउंट बनाएंगे उसके लिए ईमेल एड्रेस चाहिए होता है, तो वही चीज़ यहाँ पे मेंशन कीजिए ताकि हमारे जो Paymob की टीम है, सिस्टम है, उनके बैक एंड पे ये रजिस्टर्ड हो सके। मोबाइल नंबर भी वही मेंशन कीजिएगा जो डैशबोर्ड क्रिएट करते वक्त आप वहाँ पे उनको प्रोवाइड करेंगे। राइट, अब आ जाए बिजनेस डिटेल पर। यहाँ पे कुछ जो कस्टमर हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि merchant legal and commercial name. अच्छा, इसकी फ़र्क मैं आपको बता देता हूँ। देखें, कुछ बिजनेसमैन होते हैं कि अपना नाम रजिस्टर उनका कुछ और होता है और वो जो वेबसाइट्स पे रन कर रहे हैं तो वो कुछ और नाम से कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको एक एग्जांपल छोटी सी दूँ। फॉर एग्जांपल अगर मैं हूँ तो मेरा अगर बिजनेस चल रहा है अजला टेक्सटाइल के नाम से और रजिस्टर मेरा अजला टेक्सटाइल के नाम से है, लेकिन मैं मेरी जो वेबसाइट है वो अजला किड्स के नाम से वो मैं रन कर रहा हूँ, राइट। तो ऐसे ही तो यहाँ पे आपने क्या करना है, वही नाम मेंशन करना है जो कमर्शियल लाइक जो आपने रजिस्टर करवाया हुआ है, ठीक है, legal name. For example website का नाम है आपका यहाँ पे अजला किड्स, मैं यहाँ पे अजला किड्स मेंशन करूँगा। इसके बाद ये नीचे आ जाए तो यहाँ पे बता रहा है कि बिज़नेस नेम, जिस नाम से आप बिज़नेस कर रहे हैं ना, जैसे मैंने आपको बताया ना मेरा रजिस्ट्रेशन अजला टेक्सटाइल के नाम से है, लेकिन मैं बिज़नेस अजला किड्स के नाम से कर रहा हूँ, तो वो आपने यहाँ पे मेंशन करना है। बिज़नेस नेचर क्या है, सोल है या फिर पार्टनरशिप पर है या फिर जो भी है वो आप यहाँ मेंशन करेंगे। बिज़नेस इंसेप्शन डेट, कब से बिज़नेस कर रहे हैं वो डेट यहाँ पे मेंशन करेंगे, लाजमी है, मस्ट है, ठीक है। एन टी एन नंबर अगर है तो वो आपने मेंशन करना है, अगर नहीं है देन लीव। जो स्टैरिक है ना, स्टैरिक वाले आपने लाजमी मेंशन करना है। सॉरी, बिजनेस एड्रेस आपने लाजमी मेंशन करना है, वही एड्रेस यहाँ मेंशन करेंगे जो आपने वेबसाइट पे मेंशन किया हुआ है। वेबसाइट पे भी एड्रेस मेंशन करना लाजमी होता है, कॉन्टैक्ट नंबर मेंशन करना लाजमी होता है, और onboarding form में भी वही चीज़ मेंशन करेंगे जो आपने वेबसाइट पे मेंशन की हुई है। सिटी कौन कौन सा है, प्रोविंस सूबा कौन सा है, मंथली टर्नओवर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मंथली टर्नओवर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको समझिएगा। आपने वही मंथली टर्नओवर यहाँ पे मेंशन करना है जो आपको ऑनलाइन से आता है। अगर आपकी फॉर एग्जांपल एक फिजिकली शॉप है और आपका फिजिकली शॉप आप लगाते हैं कि आपको वहाँ से दस लाख आता है, तो आपने वो वाला दस लाख यहाँ पे नहीं लिखना, क्योंकि वो तो आपको फिजिकली आ रहा है ना, या कैश ऑन डिलीवरी से आ रहा है। आपने वो यहाँ पे मेंशन करना है जो आपका ऑनलाइन आपको लगता है कि मेरा ऑनलाइन इतना दो लाख आ सकता है, पाँच लाख आ, पाँच लाख आ सकता है या फिर वन मिलियन आ सकता है। आपने वही मंथली टर्नओवर यहाँ पर मेंशन करना है, फिजिकल वाला नहीं करना। इस बात का ख़ास तौर पे ध्यान रखिएगा। और वही मेंशन कीजिएगा जो मंथली बेसिस पे आपका आ सकता हो। फॉर एग्जांपल आपका ऐसा ना हो कि आपका मंथली बेसिस पे आता है, आपकी ट्रांजेक्शन हो रही है मंथली बेसिस पे कोई बीस लाख की और आप यहाँ पे दस लाख मेंशन करेंगे, देन इशू आ सकता है बाद में। वो इसलिए कि Paymob की टीम आपसे ये फिर पूछेगी बाद में कि आपने तो हमने ये हमें ये बताया था कि मंथली बेसिस पे आपका दस लाख आएगा, तो आप ये बीस लाख क्रॉस कैसे, दस लाख से क्रॉस कैसे कर रहे हैं, तो फिर वो इशू क्रिएट हो सकता है। इसलिए इन चीज़ों को फिलअप करने के लिए अगर पहले तो मैं गाइड कर रहा हूँ, फिर भी कंफ्यूजन हो तो हेल्पलाइन पे कॉल कर लीजिएगा या फिर इनकी टीम का नंबर दे दूँगा, उनसे रब्ता कर लीजिएगा। तो ये मस्ट है, जो आपका मंथली टर्नओवर है आपने वही हम ऑनलाइन का वही मेंशन करना है। अ, भले एक आध लाख ऊपर मेंशन कर दें, लेकिन कम मेंशन ना करें, इससे बाद में जो है वो इशू क्रिएट हो सकता है, मतलब प्रॉब्लम हो सकती है फेस। तो इसलिए आई होप कि आपको ये वाला समझ में आ चुका होगा। उसके बाद बैंक नेम मेंशन करेंगे, जो आपने अकाउंट मेंटेनेंस सर्टिफिकेट दिया है वो वही वाले यहाँ पे बैंक नेम हो गया, आई बी एन नंबर अगर प्रोवाइड कर देंगे तो बेस्ट है, otherwise account number, title of account आप मेंशन करेंगे, किस नाम से अकाउंट आपने बनाया हुआ है, ठीक है।
और अब आ जाए डायरेक्ट डेबिट के लिए। अगर आपको अकाउंट की अकाउंट की सर्विस भी चाहिए उसके लिए वही है, आ, आपका जो नेम है वो आप यहाँ मेंशन करेंगे। डायरेक्टर्स अगर अगर पार्टनरशिप पर है, डायरेक्टर वगैरह हैं मतलब, तो वो डायरेक्टर्स के नेम हो जाएंगे। अगर नहीं है तो लीव, इसको आप ब्लैंक छोड़ दें या फिर नॉट अवेलेबल कर दें। बिजनेस नेचर क्या है, नॉट अवेलेबल कर दीजिएगा। और एसोसिएशन ऑफ ग्रुप अगर है देन ठीक, येस, नहीं तो नो। ग्रुप नेम अगर है तो येस, नहीं तो not available. Group introduction right नहीं है तो ठीक है, मेंशन कर दीजिएगा, नहीं तो लीव। एनुअल रिपोर्ट ज़रूरत नहीं है, ठीक है, नॉट अवेलेबल कर दीजिएगा। अगर ज़रूरत होगी तो आपको Paymob की टीम जो है वो बता देगी और प्रोवाइड कर दीजिएगा। फिर वही कॉन्टैक्ट डिटेल है, कॉन्टैक्ट नंबर है, ईमेल एड्रेस है, वही चीज़ें आपको मेंशन करनी है। उसके बाद बिजनेस डिटेल आपने मेंशन करनी है, टाइप्स ऑफ प्रोडक्ट क्या सेल करते हैं वो आप यहाँ पे मेंशन करेंगे, कैटेगरी मेंशन करेंगे। अगर एस ई पी से रजिस्ट्रेशन रजिस्टर्ड है तो वो नंबर आ जाएगा। बिजनेस रजिस्ट्रेशन एड्रेस मेंशन करना है लाजमी, आपकी वेबसाइट का यू आर एल क्या है वो आप यहाँ पे मेंशन करेंगे। डिलीवरी मोड यानी कि किस कैसे आप डिलीवरी करते हैं, कौन कौन सी सर्विस यूज़ करते हैं, डी एच एल है या लियोपर्ड्स है या कोई और है, वो यहाँ पे मेंशन करेंगे। और इसके अलावा आप आ जाएं अगर अच्छा इसके अलावा आप आ जाएं अगर आप आ, सिर्फ लोकली करते हैं तो तो ठीक है, आप यहाँ पे सिर्फ पाकिस्तान लिखते हैं। और अगर आप इंटरनेशनली भी डिलीवर करना चाहते हैं, सर्विस देना चाहते हैं, तो फिर आपको यहाँ पे स्पेसिफिक कंट्रीज़ में करते हैं, स्पेसिफिक कंट्रीज़ यहाँ पे लिख देंगे। येस लिखने के बाद आगे कंट्रीज लिख देंगे, या फिर वर्ल्ड वाइड चाहते हैं तो यहाँ पे वर्ल्ड वाइड मेंशन करेंगे। और बाहर की जो, जो मतलब इंटरनेशनली अगर आप कोई चीज़ डिलीवर करते हैं तो वो कैसे करेंगे, कौन सी सर्विस यूज़ करेंगे, वो आप यहाँ पे मेंशन करेंगे, राइट। पेमेंट मेथड कौन कौन सा चाहिए, कार्ड चाहिए, इजी पैसा एंड अकाउंट, जैज़ कैश, जो जो चाहिए आपको यहाँ पे टिक करना होगा। टोकनाइजेशन और रिकरिंग पेमेंट्स आपको चाहिए तो वो भी आपको यहाँ पे चाहिए तो येस, नहीं तो रिकरिंग नो कर दीजिएगा। उसके बाद ये मैं आपको बताता हूँ टोकनाइजेशन और रिकरिंग पेमेंट का मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। फ़िलहाल मैं आपको ये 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 कंप्लीट कर दूँ फिर बताता हूँ। अच्छा, इसके बाद ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट सेक्शन है, maximum transaction count per day और maximum transaction amount per transaction. अच्छा, इसका ये है कि आपकी आपने ये यहाँ पे मेंशन करना है कि एक दिन में आपकी वेबसाइट पे कितनी ट्रांजेक्शन होती हैं, ठीक है। ये आपने लाजमी एक्यूरेट यहाँ पे एक्यूरेट मतलब एक आइडिया, फॉर एग्जांपल अगर दस होती है तो आप यहाँ बारह मेंशन कर दें। ऐसा नहीं है कि अगर आपकी दस हो रही है आप यहाँ पे दो लिख दें, तो और जब तीसरी होगी तो फिर वो आपसे टीम, या चौथी होगी तो टीम आपसे पूछेगी सर ऐसा क्यों हो रहा है। तो अप्रॉक्सीमेट यहाँ पे वही मेंशन कीजिएगा जो आपको पता है आपका, क्योंकि आप बिजनेस कर रहे हैं तो आपको पता है ना कि आपकी वेबसाइट से कितना ट्रैफिक आता है, तो ये चीज़ यहाँ पे मेंशन करनी है। और इसके बाद वो जो दस बारह ट्रांजेक्शन हो रही हैं उस वो कितनी अमाउंट की हो सकती हैं, वो आपने अमाउंट यहाँ मेंशन करना है, राइट।
अच्छा, इस बात का ख़ास तौर पर ध्यान रखिएगा कि, कि देखिए ये ये डेली की ट्रांजेक्शन है। डेली ट्रांजेक्शन का मतलब है कि जो आपने यहाँ पे मंथली टर्नओवर लिखा है ना, जो मेंशन किया है, कोशिश कीजिएगा कि वो उससे मैच हो। ऐसा ना हो कि यहाँ पे आप डेली ट्रांजेक्शन लिख रहे हो दो लाख और यहाँ पे आप मंथली टर्न टर्नओवर लिख रहे हैं आ, कोई पाँच लाख, तो मैच होगा नहीं ना, तो गड़बड़ हो जाएगी सारी। तो इस बात का ख़ास तौर पे ध्यान रखिएगा। ऑलराइट, उसके अलावा तो यहाँ पे सिग्नेचर वगैरह करके आप टीम को भेज देंगे। बस ये था Onboarding form फिल करने का तरीका। मैं टोकनाइजेशन और रिकरिंग पेमेंट का बताता हूँ आपको। अच्छी टोकनाइजेशन क्या है ये मैं आपको बताता हूँ। देखिए, टोकनाइजेशन का मतलब है कि अगर एक मर्चेंट ने अपनी वेबसाइट पे गेटवे ले लिया है और कुछ कस्टमर ऐसे होते हैं जो वेबसाइट पर बार बार शॉपिंग करते हैं, वो वो नहीं चाहते कि बार बार वो हर वक्त कार्ड को कैरी करें और बार बार अपने कार्ड की, और जब भी चेकआउट पे जाएँ बार बार अपने कार्ड की डिटेल एंटर करें, सी वी सी वगैरह इस, या फिर ऑनलाइन एक्टिवेशन करवाएं अपने कार्ड के लिए। तो इस चीज़ को देखते हुए एक फ़ीचर है टोकनाइजेशन का, और जो मर्चेंट है वो अपनी वेबसाइट पर टोकनाइजेशन का फ़ीचर एक्टिवेट करवा सकता है। इससे ये होगा कि जो कस्टमर है वो एक दफ़ा जाएगा, चेकआउट पे जैसे क्लिक करेगा, अपने कार्ड की डिटेल वगैरह एंटर करने के बाद टोकनाइजेशन का एक ऑप्शन मौजूद है वहाँ पे, वो उस पर क्लिक करेगा और उसको एक टोकन नंबर मिलेगा वहाँ से ना, जब मतलब चेकआउट के बाद टोकन नंबर उसको जनरेट को मिलेगा, वो टोकन नंबर अपने अकाउंट में सेव कर ले या फिर अपने पास रख लें कस्टमर। नेक्स्ट टाइम जब भी वो अपनी वेबसाइट उस, उसी वेबसाइट पे जाएगा तो उन कस्टमर को जो है अपने कार्ड की डिटेल एंटर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वो चेकआउट पे जाने के बाद टोकनाइजेशन का ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे और फिर वो टोकन नंबर एंटर कर देंगे तो उनके अकाउंट से वो अमाउंट, जो भी अमाउंट होगा वो डिडक्ट हो जाएगा। ठीक है, सिंपल है। उसके बाद रिकरिंग पेमेंट की बात करें, रिकरिंग रिकरिंग पेमेंट उनके लिए होती है लाइक जिनके मंथली बेसिस पे कलेक्शन होती है, फॉर इंटरनेट की सर्विस जो प्रोवाइड करते हैं, नेट के बिल जो प्रोवाइड करते हैं, और जैसे नेटफ्लिक्स है, ठीक है, for example Netflix monthly basis पे वो चार्ज करता है। और इसके बाद स्कूल फ़ीस की बात करूँ मैं, जो स्कूल वगैरह रन कर रहे हैं, तो ये ऑप्शन के लिए बहुत बेस्ट है। वो चाहें तो रिकरिंग पेमेंट्स Paymob से लेके अपनी जो स्कूल है, स्कूल की फ़ीस है बच्चों की, वो, वो मंथली बेसिस पे ऑटोमेटिकली डिडक्ट करवा सकते हैं कि बार बार कॉल करने की ज़रूरत नहीं है, या फिर बार बार पेरेंट्स को बुलाने की ज़रूरत नहीं है, या पेरेंट्स को बार बार बैंक जाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये रिकरिंग पेमेंट्स का ऑप्शन वो स्कूल फ़ीस जो स्कूल वाले हैं, यूनिवर्सिटी वाले हैं, या फिर वो तमाम बिजनेसमैन जो मंथली बेसिस पे कलेक्शन करते हैं, तो वो ये रिकरिंग पेमेंट्स का ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। ऑलराइट, आई होप कि ये दोनों टोकनाइजेशन और रिकरिंग पेमेंट आपको समझ में आ चुका होगा। इन केस कोई कन्फ्यूजन हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा, मैं आपको गाइड कर दूंगा। आई थिंक ये वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है। आ, मिलते हैं एक नेक्स्ट टॉपिक के टॉपिक बनाऊंगा मैं आपके लिए।
ये वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, ठीक है। ये वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के अल्लाह हाफिज़।